Welcome everybody. Today uh, we will discuss about the SSC CHSL competition. ये ड्रीम होता है हर एक कैंडिडेट का, Government Job का, और Government Job में भी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब हो तो वह सबसे अच्छी जॉब होती है। और वे विद्यार्थी जो SSC CHSL के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें न्यूनतम योग्यता होती है टेन प्लस टू, और ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट भी अपने कैरियर, अपनी रुचि के अनुसार इस प्रोफेशन को चुन सकते हैं। इस स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से आयोजित होने वाली ये परीक्षा, इसमें केंद्रीय कार्यालय सेंट्रल गवर्नमेंट के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं जिनके लिए data entry operator, junior assistant, senior assistant, typist के, आ, के लिए सिलेक्शन होता है। इस सिलेक्शन के लिए सबसे पहले हम आवेदन करते हैं और अपनी रुचि के अनुसार एक प्लानिंग कर लेते हैं कि हमें डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना है या क्लर्क और या टाइपिस्ट के लिए हमें अप्लाई करना है। एक शुरू से जब मोटो हमारा होगा कि हमें इस पोस्ट के लिए ही तैयारी करनी है, तो विद्यार्थी की जो तैयारी होती है, जो प्री प्लानिंग होती है, वो हमें सफलता के शिखर पर पहुंचाती है। ये कंपटीशन के स्टेप्स हैं three. First step, step second और स्टेप थर्ड। तीन चरणों में संपन्न होने वाली ये परीक्षा है। इन तीन चरणों के चलते हुए विद्यार्थी को अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है। स्टेप फर्स्ट में ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है और इस एग्ज़ाम में आते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जहां पर माइनस मार्किंग भी होती है। तो इस ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव टेस्ट देने के लिए हमें सबसे पहले मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर के पेपर के ऊपर प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। यह ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव टेस्ट जो होता है, इसके चार पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट है जनरल इंटेलिजेंस। फर्स्ट पार्ट है जनरल इंटेलिजेंस, सामान्य बुद्धिमत्ता और रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन इसमें आते हैं।
और ये इनमें प्रश्नों की संख्या 25 होती है। फर्स्ट ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए हमें समय दिया जाता है 60 मिनट का। सेकंड पार्ट है इंग्लिश लैंग्वेज का और थर्ड पार्ट है मैथ्स का और फोर्थ पार्ट होता है जनरल अवेयरनेस का। अब आ जाएं हम फर्स्ट पार्ट पे, जनरल इंटेलिजेंस के पार्ट पे। इस पार्ट में तैयारी करने के लिए हमें coding, decoding, direction, ranking, Venn diagram, number series, alphabet series और इसके बाद ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन, सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस पे ध्यान देना चाहिए। और फिगर प्रॉब्लम्स में एनालॉजी, समरूपता, विषम पद, श्रृंखला का अगला पद, इन पर ध्यान देना चाहिए। इसके बाद मिसिंग टर्म्स, लुप्त पद, पेपर कटिंग जैसे क्वेश्चंस भी इसमें शामिल होते हैं। इंग्लिश के पार्ट में cloze test, synonyms, antonyms, fill in the blanks, idioms और फ्रेज से संबंधित प्रश्न आते हैं। जबकि मैथ्स के पार्ट में सरलीकरण, simplification, ratio and proportion, simple interest, compound interest, percentage, profit and loss, discount और थोड़े से पार्ट से टाइम एंड वर्क और डिस्टेंस एंड टाइम के भी कोई प्रश्न आ सकते हैं। एवरेज के प्रश्न, इन पर हमें पूर्ण अभ्यास करना चाहिए। जनरल अवेयरनेस के पार्ट में जनरल नॉलेज के साथ साथ जो करंट अफेयर्स हैं जैसे विजेता, नियुक्ति और सामान्य राजनीतिक गतिविधियां से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इन चारों पार्ट की तैयारी हमें इस प्रकार से करनी चाहिए कि हमारा टाइम मैनेजमेंट और एक्यूरेसी मेंटेन रहे। ये पार्ट इसलिए इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि इसमें 200 मार्क्स का ये पेपर है और इन 200 मार्क्स में <clears throat> अगर कोई कैंडिडेट 150 से 160 मार्क्स तक अटेम्प्ट कर लेता है तो वह एक सेफ जोन में होगा। उसे यह पूरा विश्वास होगा, उसके चांसेज होंगे कि उसे स्टेप सेकंड में भी चांस मिलेगा। स्टेप फर्स्ट ऑनलाइन टेस्ट के बाद थर्ड टेस्ट जो स्टेप सेकंड में आएंगे हम, तो वहाँ होगा रिटन टेस्ट। इस रिटन टेस्ट के अंतर्गत आता है application और letter writing, application and letter writing. और एक स्टेप आएगा फिर इसमें एस्से। तो रिटन टेस्ट के लिए एप्लीकेशन, लेटर राइटिंग और एस्से पे हमें अभ्यास करना होगा। यह अपनी लेखन की कला, लेखन का कौशल का मूल्यांकन होता है यहाँ पे रिटन टेस्ट में। और इसके आधार पे फिर थर्ड स्टेप जो आता है वो होगा हमारा स्किल टेस्ट। थर्ड स्टेप में होगा स्किल टेस्ट, जहाँ पे <clears throat> विद्यार्थी को अपने टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए। यहाँ इंग्लिश में 35 वर्ड्स पर मिनट की मिनिमम स्पीड होनी चाहिए। 35 वर्ड्स पर मिनट्स का मतलब है 10,500 की डिप्रेशन प्रति घंटे, जबकि हिंदी में यह स्पीड होगी 30 वर्ड्स पर मिनट्स यानी 9000 की डिप्रेशन प्रति घंटे। और यदि कोई व्यक्ति डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया है तो वहाँ पे उसकी गति होनी चाहिए 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की। तो थर्ड स्टेप में, इस कंपटीशन के थर्ड स्टेप में स्किल टेस्ट के लिए हमेशा याद रखना चाहिए कि इंग्लिश की 35 वर्ड्स पर मिनट मिनिमम स्पीड हो, हिंदी में 30 वर्ड्स पर मिनट्स या 8000 की डिप्रेशन पर आवर की स्पीड होनी चाहिए। अब <clears throat> इन तीनों चरणों को पूरा करने के बाद विद्यार्थी की पूरी संभावना होती है सेलेक्ट होने की। और एक मन में हमें संकल्प होना चाहिए कि अगर हमने ये फॉर्म भरा है तो उस फॉर्म के भरने के साथ ही साथ अपनी तैयारी को शुरू करना है। सफलता के लिए हम जो है प्रीवियस ईयर के पेपर्स और mock test paper, model test paper को भी सॉल्व कर सकते हैं। Safalta.com पे मॉक टेस्ट और मॉडल टेस्ट पेपर भी इसके लिए अवेलेबल होते हैं, जिन पर हम निरंतर अभ्यास कर सकते हैं। अभ्यास इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ऑनलाइन टेस्ट के लिए कंप्यूटर पे ही प्रैक्टिस करना ज़्यादा अच्छा होता है, जिससे हमारी एक स्पीड मेंटेन होती है और स्पीड मेंटेन करके ही हम टाइम मैनेजमेंट और एक्यूरेसी को मेंटेन कर सकते हैं, जिसके बाद हम स्टेप सेकंड और स्टेप थर्ड के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मेरी शुभकामना है सफलता के लिए उन सभी विद्यार्थियों की जो SSC CHSL के लिए अप्लाई कर रहे हैं। Thank you.